हेलो दोस्तों, भाई स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। भाई देख, पुरानी गाड़ी है, दस साल हो गए गाड़ी का 2014 मॉडल है Ertiga. भाई ऑनर हमारे साथ है, इस गाड़ी के बारे में पूरा रिव्यू करने वाले हैं। तो भाई ये इस गाड़ी के ऑनर हैं, सब चीज़ डिटेल में बताएँगे। एचपी नंबर देकर डर मत जाना, इसका भी बताएँगे एचपी नंबर क्यों है। हेलो भाई।
हेलो भाई।
भाई आप पहले अपना पूरा इंट्रोडक्शन दे दो एक बारी।
भाई मेरा नाम है मोहित, मैं बाय प्रोफेशन इंजीनियर हूँ।
हाँ।
पर एचपी नंबर गाड़ी का पहले सबसे पहले राज बना बचा बताता हूँ। हमारी हिमाचल में दवाइयों का काम है, दवाइयों की फैक्ट्री है, तो पिताजी 20 साल से वहीं रहते हैं। तो पुरानी गाड़ी भी एचपी नंबर थी, ये भी हमने 2014 में एचपी नंबर लिए। वैसे मैं भाई पलवल से हूँ।
तो भाई ये गाड़ी कौन सा मॉडल है?
भाई 2014 मॉडल है,
चौदह मॉडल है। तो भाई ये डीजल है?
डीजल है भाई, बिल्कुल डीजल है
तो भाई उस टाइम ये कैसे ली गई, थोड़ा बहुत आपको आइडिया है कि भाई?
भाई। उससे पहले हमारे पास थी इंडिका विस्टा डीजल में ही, टाटा की गाड़ी भाई।
हाँ। अच्छा, टाटा की गाड़ी।
पर वो उस टाइम टाटा की बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं आती थी, तो वो पाँच साल में गाड़ी कबाड़े में बेचनी पड़ी थी हमें।
अच्छा।
उसके बाद फिर हमें कई गाड़ी पसंद आई, पर जैसे मैंने बताया दवाइयों की फैक्ट्री है, तो लेबर वगैरह के काम से, सामान ढोने के काम से ये गाड़ी सबसे अच्छी समझ में आई हमको।
हम्म। अच्छा।
और फिर देखने के बाद वैसे भी बढ़िया है भाई।
तो भाई उस टाइम ये कितने की पड़ी आपको?
उस टाइम हमें लमसम ग्यारह लाख रुपए की पड़ी थी गाड़ी, ग्यारह लेस थी
ग्यारह लाख में सेवन सीटर। लोगों को ना बड़ा क्वेश्चन रहता है मारुति की बिल्ड क्वालिटी को लेके कि भाई दस साल हो गए आज आप आज भी इस गाड़ी को चला रहे हो, ऐसा क्यों?
भाई। मैं कह रहा हूँ ये गाड़ी मेरे लिए खरा सोना है, बिल्कुल खरा सोना।
अच्छा।
ये गाड़ी मैंने लमसम डेढ़ सौ डेढ़ लाख किलोमीटर चला दी है, पर मैं कह रहा हूँ आज तक इसमें ये पता नहीं लगता पॉकेट से कितना पैसा तेल के लिए गया है, मेंटेनेंस में कितना पैसा गया है।
हम्म।
और जो भाई ये बोलता हो कि मारुति की बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो आज आए आप भी, मैं कहूँगा एक बार देख के वॉक अराउंड करवा दो, अगर गाड़ी में कोई कमी हो तो गारंटी है भाई।
हाँ। नहीं ये
मैं कह रहा हूँ एक नंबर गाड़ी है, एक नंबर हर तरह से। और इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं, करंट डेट में मेरे पास अल्काजार भी है हुंडई की। भाई चला तो मैं रहा हूँ, पर मेरे को पता है मैं कैसे चला रहा हूँ। आज भी अगर मेरे पास ऑप्शन हो, सबसे पहले मैं इसको उठाता हूँ भाई, सबसे पहले
मतलब आज एल के सामने आप इस गाड़ी को ज्यादा नंबर देते हो मतलब?
भाई बिल्कुल मैं एक से लाख तक इसको ज्यादा नंबर देता हूँ
तो मतलब एल तो यार बहुत हाई सेगमेंट की गाड़ी है, और मतलब मैं कह रहा हूँ कि चल मानता हूँ वो सेवन सीटर में है, बट यार परफॉर्मेंस में, इंजन में, इंजन भी इससे हैवी है।
भाई।
और मैं बता रहा हूँ हजार रुपए के तेल में भाई कहाँ कहाँ घूम के आते हो तुम इससे?
भाई अभी हम परसों गए थे आगरा, हजार रुपए का तेल डलवाया भाई, मथुरा वृंदावन आगरा गए, वापस आ गए, दो चक्कर पलवल के मार दिए, और गाड़ी में जब भी पचास की रेंज रहेगी भाई।
हम्म। तुम तो अप्रोक्स भाई आगरा डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ तो यही हो गया आपका।
भाई डेढ़ सौ से ज्यादा पड़ता है आगरा।
तो हजार रुपए के तेल में भाई मुझे तो ये भी पता है मारुति का इंजन जो डीजल में आता था भाई वो हजार रुपए के तेल में तीन सौ किलोमीटर से ऊपर चलता था।
और भाई फिर उसके साथ साथ मैं कह रहा हूँ, अभी जब मैं थर्ड रो की आपने बात छेड़ी थी, जो एल का जार अगर मैं यहीं लेके जाता, थर्ड रो में एक बंदा नहीं बैठ पाता है।
हम्म।
यहाँ पूरा लेग रूम रहता है, मेरे जैसे हाइट का बंदा भी थर्ड रो में प्यार से बैठ सकता है
भाई देखो ये चीज तो है, इस गाड़ी ने ना लोगों को कमा के भी दिया है, रोजी रोटी दी है, ये चीज तो नो डाउट भाई। देखो ना एल आज भाई ऑन कर रहा है, सबको पता है एल की एवरेज। भाई कितनी एवरेज होगी उस गाड़ी की?
भाई मैक्सिमम से मैक्सिमम दस।
हम्म, दस की एवरेज। और भाई ये तो मैं कर रहा हूँ इस इंजन,
मैं कह रहा हूँ बाईस तेईस अभी देखो भाई एचपी नंबर गाड़ी है ये गाड़ी हर महीने हिमाचल से देहरादून के पास से पोंटा साहिब है वहाँ से हर महीने पलवल आती है।
बताओ तो वो कितने किलो कितने किलोमीटर का रन हो जाता है भाई?
हर महीने का आवाजाही लमसम साढ़े तीन सौ किलोमीटर ये जो फिक्स रूट है ये बता रहा हूँ।
अच्छा।
वहाँ से ये पंद्रह सौ रुपए का तेल डलवाती है गाड़ी पंद्रह सौ रुपए के तेल में पलवल आती है साढ़े तीन सौ किलोमीटर।
हम्म। हाँ।
उसके बाद ये वृंदावन जाती है सीधी कम से कम होगा एक सौ दस किलोमीटर और वहाँ से वापस आ जाती है और इसमें तब भी तेल रह जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बताओ। भाई अब ना इस गाड़ी से बस ये है कि ये जान ही नहीं दे रही आपको। बाकी भाई थोड़ा कुछ इसीलिए बोलते हैं भाई इस Ertiga ने इस गाड़ी ने ना लोगों को कमा के दिया है भाई क्योंकि सबसे ज़्यादा टैक्सी में चलने वाली गाड़ी थी जो सेवन सीटर में और इसकी जो थर्ड रो है ना आ, आ, मैं आपको एक्चुअली मैं बैठा के दिखाऊँगा कि थर्ड रो जो भी आज की डेट में इंडिया में सेवन सीटर गाड़ी आ रही है ना आप किसी में भी उठा लो थर्ड रो में हमेशा ही दिक्कत आती है।
सबसे बढ़िया आजकल तो चाइल्ड चाइल्ड सीट आ रही है थर्ड में उसमें ऐसा कुछ नहीं है।
चाइल्ड सीट आ रही है भाई इसमें थर्ड रो में छह फीट का बंदा बैठता है हम छह फुट के बंदे भाई मैं बैठ के दिखाऊँगा आपको इसमें। और भाई ओवरऑल मतलब चारों चारों तरफ़ से आपको लुक भाई दस साल पुरानी गाड़ी है और मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छी कंडीशन में मैंने चलाया है। और भाई मुझे ये बता दो आप इसको चला रहे हो कंफर्ट में अगर आप देखा जाए तो रियलिटी बताना एल में कंफर्ट में इसमें क्या फ़र्क है?
भाई मैं कह रहा हूँ कोई फ़र्क नहीं है मेरे को ये ज़्यादा कंफर्टेबल लगती है फिर कहूँगा एल हजार का सिर्फ़ एक सुख है पंजा दबाने पे वो डेढ़ सौ एक सौ अस्सी इजिली पहुँच जाती है। ये थोड़ा एक सौ बीस एक सौ तीस वाली गाड़ी है।
तो भाई फिर फिर माइलेज को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा ना भाई कहाँ दस और कहाँ बाईस?
हाँ हाँ। मैं कह रहा हूँ भाई मैं 120 अगर वो चलाता हूँ तो उसमें दब भी दस की माइलेज आएगी।
अच्छा।
और ये 120 प्यार से जाती है कोई ऐसा नहीं है पर इसमें माइलेज का मैं कह रहा हूँ मेरे को कभी याद ही नहीं रहता कब तेल डलवाया है।
ये तो भाई दोस्तों ये देखो अभी मैंने अपने हाइट के हिसाब से सेट करी है सीट ठीक है?
भूल जाता हूँ मैं इसमें।
जो मेन सीट है ये वाली ये भी मैंने छह फीट के हिसाब से अपने हिसाब से सेट करी है और ये भी मैंने अपने हिसाब से देखो खूब तो इसमें गैप बच रहा है। हेड रेस्ट देख लो बिल्कुल एक नंबर है। अब चलता हूँ थर्ड वाली रो में। भाई थर्ड रो की बता दूँ हर गाड़ी का कोई भी गाड़ी हो भाई यही ऑप्शन मिलता है ठीक है? ये इस तरीके से भाई अभी थर्ड रो में चलते हैं। भाई इसको लगा दे ये लगा दी। ये थोड़ी ना हल्की सी पीछे हो रखी है वैसे। भाई ये देखो, इससे तो मैं आइडिया था इस सीट को मत करना, ये अभी हमने पीछे कर रखी है, मैंने खाली यही सीट सेट करी है अपनी हाइट के हिसाब से। भाई ये देखो, मैं कह रहा हूँ थर्ड रो भी इतना कंफर्टेबल है भाई Ertiga. मैंने हकीकत में आज देखी है भाई, मैं थर्ड रो में कभी ना Ertiga में बैठा था, ना किसी और गाड़ी में। थर्ड रो में तो कभी कोई बहुत ही कम बंदे बैठते हैं जो टैक्सी वैक्सी में चलते हैं। भाई मैं बैठा हूँ आज, ठीक है? तो भाई पूरा देख लेना रिव्यू। देख भाई यहाँ भी कप होल्डर है, बहुत अच्छा कप होल्डर है और यहाँ पे भी स्पेस दिया है, एसी इवेंट आता नहीं है, ये सेकंड रो में बीच में एसी इवेंट है इसमें जो कि चार है। इसको और इसकी भी जो फ़ैन स्पीड है आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हो भाई, कंफर्ट ए वन यार। भाई आप मुझे एक चीज़ और बता दो, इस गाड़ी को आपको सेल करने का कोई प्लान है या मतलब ये है कि भाई मैं इसको जमा करके मारुति की या किसी भी कोई और गाड़ी लाने का कोई विचार है?
भाई मैं कह रहा हूँ बिल्कुल एक परसेंट भी नहीं है कतई दस साल हो गए पूरे पंद्रह साल पहले चलाएँगे और मेरा तो मन है उसके बाद कोई गवर्नमेंट ऐसी स्कीम निकाले कि इसका इंजन निकलवा किसी और गाड़ी में रखवा दो तो मैं तो वो करने के लिए
भाई वाह वाह बहुत बढ़िया बहुत। भाई देखो ये आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ भाई, थोड़ा एक मिनट साइड होना। देख भाई, ये डी डी I S ये जो पहले जो इंजन आते थे, भाई को पता है भाई, ये फिएट के इंजन मारुति में आते थे।
फिएट के इंजन है, मारुति ने कभी डीजल के इंजन नहीं चलाए।
देख भाई, ये मेरी स्विफ्ट खड़ी है, इसमें भी सेम वही इंजन आते थे, इसमें टॉर्क पावर थोड़ी सी ज़्यादा है, बाकी सेम डीजल इंजन भाई, इस डीजल इंजन का एक्चुअली मैं मैं बता रहा हूँ, कोई तोड़ ही नहीं है।
कोई तोड़ना भाई, बिल्कुल।
ना माइलेज में, ना परफॉर्मेंस में, और इसका इंजन जैसे ही पच्चीस से तीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी अब अब चलती है, तभी एक्चुअली परफॉर्मेंस का पता चलता है, उससे पहले माइलेज ये नहीं देती है। जैसे ही तीस हज़ार किलोमीटर क्रॉस हुए, इस गाड़ी ने भाई मैं बता रहा हूँ, मेरी वो स्विफ्ट खड़ी है, आप यकीन मानना, उस गाड़ी ने मुझे तीस से ऊपर की एवरेज दी है डीजल में। और ये अगर यकीन ना हो तो भाई कमेंट में बता देना, मैं ग्राउंड में दिखा दूँगा आपको, ठीक है? तो भाई ठीक है, इस वीडियो को करते हैं यहीं एंड और भाई जो आपकी नेक्स्ट गाड़ी आएगी भाई रिव्यू एल का भी दिखाएँगे आपको, ठीक है ना? तो भाई ने बहुत अच्छे से मेंटेन भी कर रखी है, ये थोड़ी गंदी हो रखी है भाई, उस चीज़ को माइंड मत करना। बाकी भाई अभी इस वीडियो का एंड करते हैं भाई, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो भाई तो तुम लाइक कर देना मेरे, प्लीज़ भाई लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को।